वेलकम दियार स्टुडेंट्स सलमु अलेकुम आज की तारिख है 23 अगस्तर 2020 सब्सक्राइब क्लास 9 थी हमारा जो टॉपिक है वह है कैंड़ सब्सक्राइब क्लास है हमारे पास दो तरह की क्लास होते हैं एक है प्रिंस्पिल क्लास जिसका मैं क्लास भी कहते हैं और दो उकें गोँ वैं यूँ वाट यह हमारे पास संटम साहिए है यू कांगो वैं यू वाट यू केंगो इस दा प्रिंस्पिल क्लाज जिसमें है यू कैंगो गाथ पाहिचल्फिकान जो है जस्बारिन इस और अप्रिंदेट क्लाज यह सबारिने फिरंस्पल क्लास के इसकी जो डिप बिना नहीं हो सकता क्योंकि इसकी जो मीनिंग है वो डिपन है इस पे मैंन कलास पे तो definition क्या है principle clause कि a principle or main clause is one that stands by itself इतना याद है ना and make us the main statement एक sentence बोला statement बनाता है ये इसे a subordinate clause is one that cannot stand alone a subordinate clause is one that cannot stand alone but depends upon the main clause for its meaning ये इस की meaning जो होती है subordinate clause की वो डिपन होती है main clause ठीक है तो subordinate clause are of three kinds subordinate clause के तीन केंड है एक है नावन clause दूसरा है adjective or related clause तीसरा है adverb clause तीसरा है adverb clause नावन clause क्या होता है is one which does the work of a noun नावन clause which does the work of a noun as that he is a thief that he is a thief he is a thief is known to all right he is a thief is known to all इसी तरा अधिवन जो है relative clause is one which does the work of an adjective as he who is good he who is good dies young he who is good dies young good जो है ये ये जो है ये अधिक्ट्व है इसा तुसरा adverb clause is one which does the work of an adverb as he eat so. He eat so that he may live. Eat so that he may live. यह थे kind of class इसके बाद हम नावन class explain करेंगे adjective class explain करेंगे, adverb class explain को उसके फिलहाब, इतना ही आज जो पहला lecture है मेरा है इसमें इतना ही आप रखना के class के 2 किसमे होती है यह एक है प्रिसंपर्िक कलास जो मैन कलास प्रिसे बद्रित कलास तो बहुती हिए तोमके जो मैन कलास भी कशेंड आख जो मैन कलास झाट है मैन करें को दिक कंज़ जुक और रवरभ कलास